Hello guys, welcome back to my channel Techwizer. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक ऐसी ऑपरेटिंग सिस्टम, एक ऐसा os जो आपको बहुत ही पसंद आएगा और जो दिखने में जिसका डिज़ाइन मेक की तरह किया गया है, बहुत ही मॉडर्न डिज़ाइन है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसका पूरा रिव्यू करके हम देखेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए, अगर चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम cute OS download कर लेंगे, उसका आईएसओ फाइल उसके website से, और एक और सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है रूफस, उसे भी डाउनलोड कर लेना है और उसे रन करना है। रन करने के बाद यहाँ पे आप जो डाउनलोड किए हैं आईएसओ फाइल उसे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे, अ, सेलेक्ट करने के बाद आपको एमबीआर और जीपीटी दो ऑप्शन मिलते हैं। आप अपने ड्राइव के हिसाब से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसे एमबीआर पे रख रहा हूँ क्योंकि मेरा ड्राइव का साइज़ उतना बड़ा नहीं है। और यहाँ पे ओके सेलेक्ट कर लेना है, फिर यहाँ पे एस कर देना है। ये प्रोसेस परफॉर्म करने से पहले अगर आपके ड्राइव में या आपके पेन ड्राइव में डेटा है तो उसे आप कॉपी कर लें, वरना यहाँ पे इरेज हो जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना है, जिस पेन ड्राइव को बूटेबल बना रहे हैं उसका डेटा कॉपी कर लेना है। ये हमारा प्रोसेस स्टार्ट होकर के फिनिश होने वाला है। एक बार फिनिश हो जाएगा तो हम इसे अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके और हम इसे बूट करेंगे। तो आपको बायोस में जा करके यूएसबी बूट इनेबल कर लेना है और अगर वहाँ पे सिक्योर बूट इनेबल है तो उसे डिजेबल कर लेना है और बायोस का मोड चेंज कर लेना है। अगर आपके हिसाब से, आपके लैपटॉप के हिसाब से आपको चेंज कर लेना है। अब हम लोगों को अपना सिस्टम रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद ये बूट होगा पेन ड्राइव से। अगर आपका सिस्टम बूट नहीं हो रहा है पेन ड्राइव से तो आपको वहाँ पे जा कर के यूएसबी बूट को एनेबल कर लेना है। तो ये हमारा रिस्टार्ट हो रहा है। रिस्टार्ट होने के बाद पेन ड्राइव से बूट होगा और हमारा जो os है CutefishOS उसका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो टॉप वाला है, आप ट्राई करना चाहते हैं विदाउट इंस्टॉलेशन तो ट्राई कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन पे आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये हमारा स्टार्ट हो चुका है प्रोसेस। इसकी जो डिज़ाइन है CutefishOS की, वो डिटो मैक os की तरह इसे डिज़ाइन किया गया है। बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है, मल्टीटास्किंग है और इसके जो आइकॉन्स हैं उसे डिटो मैक os की तरह अरेंज किया गया है। सब ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, प्री लोडेड सॉफ्टवेयर मिलते हैं। तो ये हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस चल रहा है। ये os अपने मॉडर्न डिज़ाइन की वजह से बहुत ही अच्छा यूजर्स के बीच में अपना जगह बनाने वाला है। तो आप लोग इसे इंस्टॉल करके ऑपरेट करके देख सकते हैं या ट्राई करना है तो आप ट्राई करके देख सकते हैं विदाउट इंस्टॉलेशन। तो बहुत ही पावरफुल os है। मैं, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट रिव्यू करके दिखाने वाला हूँ इंस्टॉल होने के बाद, और आप देखेंगे तो आप भी बोलेंगे हाँ यार ये तो पूरा डिट्टो मैक os की तरह ही दिखता है। तो हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है, लास्ट स्टेज पे है। तो यहाँ पे हमारा ये देख सकते हैं ये स्टार्ट हो चुका है हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है Cutefish. तो ये देख सकते हैं आपको ये दिखने में डिटो मैक os की तरह इसे डिज़ाइन किया गया है। अगर इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉलेशन का यहाँ पे सारे प्रोसेस दिए गए हैं। तो मुझे इंस्टॉल नहीं करना है, मुझे सिर्फ इसे ट्राई करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, कलर्स यहाँ पे सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे शटडाउन का ऑप्शन है, यहाँ पे सारे ऑप्शन ऐड किए गए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सेटिंग्स का यहाँ पे दिया गया है, सेटिंग में आपको कुछ करना है तो सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे टर्मिनल दिया गया है। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।